दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, यूपी पीसीएस के इंटरव्यू चल रहे थे और यूपी पीसीएस 2021 के इंटरव्यू का आज आखिरी दिन है। और आखिरी दिन आज होने के बाद में अब मन में आता है कि इसका फाइनल रिजल्ट कब तक आएगा। अगर हम पिछले सालों की बात करें तो लगभग इंटरव्यू ख़त्म होने के 15 से 20 दिनों के अंदर में फाइनल रिजल्ट रिलीज़ कर दिया जाता था, लेकिन इस बार केस अलग है, समस्या बढ़ गई है। देखो, अभी जो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक आदेश जारी किया था जिसके तहत यूपी पीसीएस 2021 का जो प्रीलिम्स का रिजल्ट है उसको रद्द करने की जो बात कही है इलाहाबाद हाईकोर्ट ने, उससे पहले ये हो रहा था कि लगभग 12 या फिर 13 अगस्त तक आपका रिजल्ट आ गया होता, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। इस बार रिजल्ट दोस्तों डिले हो जाएगा, लेट हो जाएगा। क्यों हो जाएगा उसका रीज़न बताता हूँ कि इलाहाबाद हाईकोर्ट का जो ये आदेश था कि इस बार की प्रीलिम मतलब 2021 की प्रीलिम्स की परीक्षा को रद्द किया जाएगा, इसके खिलाफ इसके खिलाफ आयोग जो है इस इलाहाबाद हाईकोर्ट के इस फैसले के विरुद्ध अपील दाखिल करेगा। तो ये कानूनी प्रक्रिया में ये चीज़ें फंस सकती हैं, मतलब अभी कुछ नहीं कह सकता, सारी चीज़ें अभी दुविधा में ही चल रही हैं, क्योंकि अभी का जो अपडेट ये है कि आयोग इस समय बड़े-बड़े लॉयर्स के साथ में, मतलब जो कानूनी प्रोसेस होते हैं उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन कर रहा है, और अभी तक उसने कोई ऑफिशियल आपत्ति जा उसके दायर नहीं करी, दाखिल नहीं करी है। तो अभी आयोग सिर्फ इन सब चीज़ों को लेकर कानूनी सलाह ले रहा है, ठीक है। इसके बाद में देखो अभी बीच में छुट्टियां भी लगी हुई हैं, रक्षाबंधन भी है, तो मान सकते हैं कि 15 अगस्त के बाद में तो वो इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले के विरुद्ध जो है अपील दाखिल करेगा। तो उसमें देखते हैं क्या होगा। अभी इस चीज़ का कोई रिजल्ट आने का कोई दूर दूर तक कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही है। तो ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो सकता है, क्योंकि आयोग जब अपनी आपत्ति वहाँ पर दाखिल करेगा उसके बाद में सुनवाई होगी और फाइनली फिर इलाहाबाद हाईकोर्ट क्या डिसीज़न लेता है उस बेसिस पर हम आ, कह सकते हैं कि क्या डिसीज़न होगा, कब रिज़ल्ट आएगा। तो मानकर चलिए कि अभी तक के लिए तो ये है कि दुविधा में चीज़ें हैं सारी, रिज़ल्ट कब आएगा अभी कोई पता नहीं है। लेकिन जो आयोग के अध्यक्ष हैं उनका कहना बार-बार वो ये कह रहे हैं कि किसी भी बच्चे को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, रिज़ल्ट रिलीज़ किया जाएगा और ऐसा ही रिलीज़ किया जाएगा, मतलब अपडेट नहीं किया जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और है, आप लोगों का इस चीज़ पर क्या कहना है कि मतलब इस बार का ये जो प्रोसेस हो चुका है ये शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो चुका है, इसको रिलीज़ कर देना चाहिए या फिर रिवाइज्ड रिजल्ट आना चाहिए? मतलब 2021 का जो प्रीलिम्स का रिजल्ट है वो 5% पूर्व सैनिकों को आरक्षण देते हुए रिवाइज्ड रिजल्ट आना चाहिए या फिर अभी जो हो चुका है उसको हो जाने देना चाहिए? आप सब लोगों की इस चीज़ पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं।